अच्छाबाज शरीफ को डर लग रहा है कि पियोके तो हाथ से गया तो एक जुन-जुना पकड़ा रहा है एक छोटा सा लड़ू दे रहा है कि शान्त हो जाओ लेकिन मैं पियोके के लोगों को कहना चाहता हूं यह जुन-जुना के चक्कर में मत पड़ो आप जो ही शान्त ह हुए तो यह फिर वही गेम खेलना शुदू कर देगा यह थोड़ा सा डोस दिया जा रहा है कि आप थोड़ा ब्योश हो जाओ बस पाकिस्तान के प्लानद मंतरी को अब यह साफ दिख रहा है कि वक्त आ गया है कि अब प्योगे उसके हाँ से गया आप प्योगे यह लोग कितना दुराचारी है, अधर्मी है, कितना अन्याए कर रहा है प्योगे के साथ वो मैं बताना चाहता हूं पाकिस्तान में जहां भी बिजली जा रहा है उसका शुरुत क्या है पावर सप्लाई कहां से हो रहा है पानी कहां से आ रहा है पियो के से और वही चीज जो देने वाला है उसको हायर रेट पे बिजली चार्ज होता है पूरा दुरुविवार होता है अन्याय होता है पानी लो P.O.K. से पूरा लोग एश करो वहाँ पर फिर सबसिडी दो और P.O.K. लोगों को हाई रेट पर बिजली दो तो ये तो असा है नहीं है ये तो नहीं चलेगा इसलिए P.O.K. में विद्रोह रहा है अब जो पाकिस्तान शाबाज शरीफ को डर लग रहा है कि P.O.K. तो हाथ से गया तो एक जुन-जुना पकड़ा रहा है एक छोटा सा लड़ू दे रहा है कि शान्त हो जाओ लेकिन मैं P.O.K. के लोगों को कहना चाहता हूँ ये जुन-जुना के चक्कर में मत पड़ो आप जो ही शान्त हुए तो ये फिर वही गेम खेलना शुरू कर देगा ये थोड़ा सा डोस दिया जा रहा है कि आप थोड़ा बिहोश हो जाओ बस इसके चकर में नहीं पड़ना है दूसरी बात है कि खाली वक्त बताई P.O.K. तो हमारा है 26 सक्टूबर 1947 को महाराजा हरी सिंग ने इंस्टूमेंटर फैक्सेशन अंड कंडिशनल सरेंडर किया था ये पूरा छेतर हमारा है इक्लूडिंग टिवेट ये तो नहरू की स्टैजिक ब्लंडर है कि हम लोग के हाथ से चला गया उस समय की कमजोर सरकारे थी आज ससक्ट सरकार है और मेरा ख्याल है कि बस वक्त आही गया है समझो कि P.O.K. हमारा हुआ और ये हमारा प्रॉप्टी है हरी सिंग जी ने हमको दिया था हमारा जाजी ने जो हमारा है वो हमारे पास होना चाहिए कानुनी दिश्टिकों से दिश्टिकों से एक दम भयार दिख रहा है काले बादल दिख रहे हैं बादिश कभी भी हो सकती है सक्षर्कार है यह सर्जिकल इस्टाई कर देती है प्योग के बे यह बालाकोट करती है यह गवराती नहीं मोदि सरकार ये रास्ठीत के लिए बहुत-bहुत बुलन्द बुला बहुत कड़ा खटन मतलब जो तो फैसला हो लेले में हिचकचाती नहीं है मोदी सरकार तो उसको तो सभा सर्यू को पता चल गया है कि ऐसा ही होगा तो ऐसा होगा और यह जो यहां के कुछ के लोग बोलते हैं कि atomic power atomic power है मैं उनको बोलना चाहता तुम भारतिय हो कि तो पाकिस्तानी हो दूसरी बात कारगील वार में कहा गया था मुश्रफ का atomic power क्यों नहीं इस्तमाल किया कोई पता है atomic power कुछ है नहीं वो दिवाली वाला फुलजड़ी है फुलजड़ी से हम नहीं ड होना चाहते हो क्या मुझे तो समझ में जी आता है 2300 करोर पाकिस्तानी डूपी आएगा कहां से अधार जब मुझसे ही बोलना है तो 2,300 बोल दो 6,000 करोड़ बोल दो 200 करोड़ बोल दो किसने पुछना है पाकिस्तान सरकार आज तक कुछ आणर की है तो प्यर क्या करेगी य तो इनके पास तो इतना पैसा नहीं है कि गरीबों को आटा दे दें, चावल दे दें, तोजार तिन्सो करोर कहां से लाएगी, फिर इतना पैसा है तो आएमे वे भी क्यों मांग रहे हो, एक खाली नटंकी वाले हैं यह नटंकी मास्टर, चूट, फरेव, यही इनका अधार ह है, अब प्योके की जनता बेवकूफ नहीं हो, समझदार होगी, सोशल मीडिया पारफुल है, उनको मिनट टू मिनट इंफर्मेशन हता है, क्या हो रहा है, अब इनके भवाज शरीफ को पाकिस्तान के बुरे दिन शुरू हो चुके है, प्योके का विलय हमारे साथ, कानून की दिस्टिकों सेए है,